नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
कर्नाटक में 10 मई को होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए राहुल और प्रियंका गांधी रविवार को सात रैलियां करने बेंगलुरु पहुंचे। राहुल ने अनेकल और पुलकेशी नगर में सभा को संबोधित किया। वहीं प्रियंका ने पहले मुडबिद्री में एक रैली की और फिर महादेवपुरा और बेंगलुरु साउथ में रोड शो निकाला। हालांकि सुबह पीएम मोदी का भी रोड शो था, जिसको लेकर राहुल ने टिप्पणी की और कहा, मोदी जी का रोड शो देखा है ना आपने, खुद गाड़ी पर चलते हैं, बाकी लोगों को पैदल कर देते हैं। राहुल ने ये बयान देते हुए सीधे कर्नाटक के दो बड़े बीजेपी नेता येदियुरप्पा और बोम्मई का नाम लिया। राहुल ने आगे कहा, हम रोड शो और रैली में अपने सभी नेताओं को पूरी इज्जत देते हैं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने बेंगलुरु में गिग वर्कर्स और डिलीवरी बॉय का काम करने वाले लोगों के साथ डोसा खाया। इस दौरान राहुल ने उन लोगों की जिंदगी के बारे में बातचीत की। अनेकल में सभा को संबोधित करते हुए राहुल गांधी ने मणिपुर का जिक्र किया, जहां के हालत इस समय बेहद खराब है। राहुल ने मणिपुर हिंसा को लेकर सवाल पूछा कि एक राज्य में आग लगी हुई है, लोग मारे जा रहे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को इससे कोई लेना देना नहीं है। मणिपुर आज नफरत की राजनीति के कारण जल रहा है। इसी नफरत की राजनीति के खिलाफ हमने भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी। राहुल ने अपनी स्पीच में मल्लिकार्जुन खड़गे को लेकर एक भाजपा नेता की टिप्पणी का भी जिक्र किया, जिसमें खड़गे और उनके परिवार को जान से मारने की बात कही गई थी। इस पर राहुल ने कहा, प्रधानमंत्री जी हमारे एक सीनियर लीडर को जान से मारने की बात कही जाती है, इस पर आप कुछ क्यों नहीं बोलते? कर्नाटक की 40% सरकार वाले पुराने बयान को फिर से राहुल ने दोहराते हुए कहा, जहां भी देखो घोटाला और घोटाला है। एमएलए का बेटा 8 करोड़ रुपए के साथ पकड़ा जाता है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।